Diabetes का गर्भ पर पड़ता है बुरा असर, प्रेग्नेंट महिलाओं को रखना चाहिए इन बातों का ध्यान। डायबिटीज किडनी, लिवर और दिल समेत शरीर के कई अंगों के लिए जोखिम पैदा कर सकता है। इतना ही नहीं, डायबिटीज पुरुष और महिलाओं के प्रजनन क्षमता पर भी प्रभाव डाल सकता है। अगर आपको डायबिटीज है और आपने गर्भधारण किया है तो इसका असर बच्चे पर भी पड़ सकता है। कई बार गर्भपात का खतरा भी होता है। ऐसे में अगर आप डायबिटीज़ की मरीज़ हैं और गर्भधारण करना चाहती हैं तो कम से कम छः महीने पहले आपको Doctor से संपर्क करना चाहिए। डायबिटीज़ का गर्भावस्था पर प्रभाव। यदि किसी महिला को डायबिटीज़ है तो उसे जल्द से जल्द अपने Doctor से मिलना चाहिए। गर्भधारण के लिए प्रयास शुरू करने का फैसला लेने से पहले कम से कम छः महीने पहले आपको Doctor से मिलना चाहिए। Doctor आपके ब्लड शुगर के स्तर को बारीकी से नियंत्रित करने के बारे में सलाह और निर्देश देते हैं। आपकी डाइट चार्ट में कुछ जरूरी पोषक तत्वों और सप्लीमेंट जैसे फोलेट को भी शामिल करने की सलाह दी जाती है। प्रजनन क्षमता और डायबिटीज़ के बीच का कनेक्शन। अनियंत्रित मधुमेह से प्रजनन क्षमता प्रभावित हो सकती है। इस प्रकार गर्भवती होने की संभावना प्रभावित होती है। सभी गर्भधारण में कुछ जोखिम शामिल होते हैं, लेकिन टाइप वन या टाइप टू डायबिटीज़ के मामले में मां और बच्चे के लिए खतरा बढ़ जाता है। डायबिटीज़ की वजह से महिलाओं में अनियमित पीरियड्स हो सकते हैं, गर्भपात और प्री मैच्योर डिलीवरी का खतरा भी होता है। प्रेगनेंसी प्लान करने के टिप्स। अगर आपको डायबिटीज़ है तो प्रेगनेंसी प्लान करने से पहले शुगर लेवल को कंट्रोल करें। फोलिक एसिड का सेवन भी बेहद अहम है। प्रेगनेंसी के शुरुआती तिमाही में फोलिक एसिड लेना बेहद अहम होता है। इससे मस्तिष्क और रीढ़ की जन्म संबंधी असामान्यताओं को सत्तर प्रतिशत तक रोका जा सकता है। अगर आपको डायबिटीज़ है तो इन बीमारियों से पीड़ित बच्चों के होने का खतरा बढ़ जाता है। ऐसे में Doctor की सलाह पर नियमित फोलिक एसिड का सेवन करें। खुद को एक्टिव रखें, नियमित एक्सरसाइज करें, शराब का सेवन और धूम्रपान जैसी आदतों को छोड़ दें। सही मात्रा में और संतुलित भोजन करें जिससे आपको जरूरी पोषक पोषण मिले। ऐसे ही खबरों के लिए देखते रहिए Medical Mike. साथ ही हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।